हेलो प्यूरिफुल पीपल आज के इस एपिसोर में हम सीखेंगे मुगलाई पराथा बनाना तो उसके लिएग बोल में मैंने दो कप मैदा लिया है जिसमें मैंने डाला दो बड़े चमच घी और नमक स्वाबन असार और नॉर्मल पानी से इसे हम घूत लेंगे और कपल सौफ ब्रो बना लेंगे मुगलाई पराथा जो है वो कोलगता में बहुत ही ज़्यदा फेमस है और यहां जो स्ट्रीट मिलता है वो काफी हैवी मिलता है उसके उपर आलू कुस दिया जाता है उसके उपर अंडे फिर इसे फोल्ड करके बनाया जाता है और वो बहुत हैवी हो जाता है मैंने यहाँ पर एक लाइटर वर्शन मुगलाई पराथा बनाई हूँ जो काफी हलका है और काफी टेस्टी है और काफी ही अच्छे से बन चाहती है और सबको बहुत ही पसंद आती है और आपको खाने के बाद काफी हलका फीलोगा लगी गई निकिए आपने कुछ खाया है और यहाँ पर मेरा ये डोभी बन के तियार हो गया है इसे हम थोड़े से हाथ में तिल लगा के स्मूथ कर लेंगे और फिर एक धटकन से धग देंगे एक बोल में हम डालेंगे पांच अंडे उसमें डालेंगे दो कते हुए प्याज धनिया पत्ता कते हुए लेसुन कते हुए और ग्रीन बीन्स और हरे मिर्चे और इसमें डालेंगे हम नमक, स्वादानुसार और काले मेरिच, स्वादानुसार और फिर इसे इस तरीके से फोट लेंगे बहुत यची तरीके से और बस अभी क्या करेंगे अब जो दो हमने बनाया है उसमें से थोड़ा सा पोशन हम लेंगे और उसका एक प्रर रोपी बना लेंगे अगर वो गोल नहीं भी बनता है तो को प्राइलम नहीं है कूँए हम गोल नहीं चाहिए हम इसे फोल्ड कर देंगे तो इस तरीके से इसे करने के बाद इसके बीच में हम अन्दार और रखिये जो हमने अन्डी के घोल बनाए हैं और जादा नहीं बस दो चमच उससे ज्यादा गर आप रखेंगे तो यह बन नहीं पाएगा अब इस तरीके से फोल्ट कर देंगे बिल्कुल इसी तरीके से और इसे अच्छ से प्रस कर देंगे कुछ इस तरीके से मैंनो तेल अलेटी गरम करने के लिए रगिया था इसमें हम इसी डी फ्राइ करेंगे दोनों तरफ से अच्छी से लाल हो जाए और मीडियम आज पर इसे फ्राइ करेंगे ताकि अंदर में पच्छा ना रहे हैं और इसे चक्को के मदद से इस तरह किसे काट लेंगे और फिस घरमा घरम सर्फ कर हैं अंडे कितने अच्छी से फूल गए अंबर और यह बहुत अच्छी से हो गया है चक्मी के साथ इसे हम सर्फ करेंगे कुछ इस तरह किसे अरे टेस्टी डिलेशियोस मुगलाइक पराथा बनके बिल्कुल ही त्यार है इसे जरूर ट्राइक करें और इसे जरूर आप मेरे चानल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही ना भूले क्योंकि मैं बहुत ही अच्छी अच्छी रेसिपीज यहां दागती हूँ और आप सबी को यह सारी रेसिपीज बहुत अच्छी लगेंगे ठैंक्यू गाइस